पवन भैया जब भी मेरे सामने आएंगे मैं उनका पैर छूकर उनका आशीर्वाद लूंगा। ऐसा हमारा कहना नहीं है, ऐसा कहना है खेसारी लाल यादव का। जब एक रिपोर्टर ने उनसे ये पूछ डाला कि क्या आप पवन सिंह से अभी भी कंपटीशन रखते हैं, तब इस पर खेसारीलालयादव ने कुछ इस तरह से जवाब दिया कि रिपोर्टर महाराज भी सुनकर सन्न ही रह गए होंगे। वैसे आपको बता दें कि अपने बातों के लिए धनी माने जाते हैं खेसारीलालयादव। बातें अगर आपको करनी सीखनी है तो आपको खेसारीलालयादव को फॉलो करना होगा। खैर, यहाँ पर हम आपको बता दें कि हम कोई खेसारी की तारीफ नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर हम ये बताने वाले हैं कि पवन सिंह के साथ उनकी सबसे ज़बरदस्त कंट्रोवर्सी हुई। कंट्रोवर्सी के बाद ये लगा कि खेसारीलालयादव कभी भी पवन सिंह का नाम सुनते ही भड़क जाएंगे, लेकिन यहाँ पर जैसे ही रिपोर्टर ने पवन सिंह से रिलेटेड उनसे सवाल किया तो खेसारीलालयादव ने ये कहा कि पवन भैया जब मेरे सामने आएंगे मैं उनका पैर छूकर आशीर्वाद लूंगा। वो आदरणीय हैं, मार्गदर्शक हैं, भोजपुरी इंडस्ट्री को बहुत कुछ दिया है, जो कि हमेशा खेसारीलालयादव बोलते हैं। उन्हें देखकर बहुत कुछ सीखा है, मेरे दिल में उनके लिए कोई मलाल नहीं है। तो इस पर आप क्या राय रखते हैं जो खेसारीलालयादव कह रहे हैं? वैसे आपने तो देखा ही होगा कि जिस तरह से लाइव आकर खेसारी ने फजीहती की थी पवन सिंह की, उसे देखने के बाद क्या आपको लगता है कि खेसारीलालयादव और पवन सिंह में फिर से पैचअप हो सकता है? अगर हो सकता है तो हमें भी बताइए और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव लिखिए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।